कोनिक बताने लगाओ यह देखिए इस कोनिक के जो प्राइस है न हो यह है दोस्तों राइल पैलेस तो बंद है कोई बात नहीं है लेकिन मज़ा काफी आया लोग काफी आये हुए है लोग पारक्स में बैठे हुए है जो दूप का मज़ा भी ले रहे हैं तो मंडे बीजी लेकिन टूरिस्ट यहां पर काफी साथ आये हुए हैं तो हम ऐसा करते हैं अब बचलते हैं कुछ खाने के लिए तो एक्स्प्लोर तो मुझे लगा मैंने करवाया थोड़ा बहुता तो जो करवाना थो मैंने करवाया लेकिन अब टेस्टिंग बारी है अब मैं मिलता हूं स तो दोस्तों अब है एम अगया है जैपूर इंडिन रस्टरान में तो अगर इनडिया से बाहर हो और कर न जो अच्छानक आपको कोई रेस्टोन मिलजा है तो उसको क्या कहने है तो यह बुफे सिस्टम है जव दूँ आइसा भी शुरू करते हैं तो मैं आपको बतातो हूं है क्यासवा है पन्दूरि चिकन है तुल है करते हैं है है कफी फलेवर कूल तो तनाहीं ज्याद है अलु फेह सब्लेंड है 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 फ्टत्री के तरसए कशनी अब इनकश स्चान हिस छली है तब बिन ó PT करते लेते हैं यह कैसे हैं अमेजिंग वर्दस कफी दवर्दस इसका फूरा इंडियन फ्लेवर आ रहा है तो इना जरू रिकमेंड करूंगा अगर आप यहां पर आए तो यह पकट रही करना है कफी अच्छा है बिल्कु गर्वला टेस्ट है एक्छली यह समगर में बनाते हैं सा अमेजिंग मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि यहां जरूर आए अगर इंडियन फूड के शोगीन हैं अपको इंडियन फूड के शोगीन तो सभी होते हैं लेकिन अब अगर आप वहीं रॉयल पैलेस की तरह हो जाएं तो उससे पहले आपको यह दा जैपूर इन्न तो हमें हमारे शिप में पहुंचना है लगबग सब्सक्राइब करें तो इस सब्सक्राइब करते हैं यह कोई प्रोमो नहीं है यह कोई मैं कोई आड नी कर रहा किसी की लेकिन हाँ खाना वाके में बड़ा अच्छा था तो चलिए अभी टाइम हो गया हमारा दो बजिया अ दोस्तो हमें ढ़ाई बजए से पहले पहले हमें अपने शिप में जाना है अ अ तो दोस्तो खाना काके अभी हम सीधा डीवडियस के पास पहुंच गई है जो डीवडियस के जो टर्मिनल है वहां में पहुंच गई हैं तो मैं आपको पास एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि मेक्शूर कीजिएगा कि टाइम से वहां पर पहुंच जाए है क्योंकि दरवाइस यह नहों कि आप वहां पर देखते रहें समान और यहां से शिप आपका छूट जाए और चिप शूट गया तो फिर आप काफी तो मुझे डैनमक का जो टर्मिल ना वह ज्यादा मॉटन और ज्यादा क्लीन लगता अच्छी यह अच्छा है लेकि यह थोड़ा सा पुराना है तो अपने डैनमक का भी देखा है वह कैसा लगा जारा कॉमेंट सेक्शन में लिखना है तो इनकी जो सेल्फ चैकिंग वह सी ह आप लेकिन हमारी जो आइडी जो हमारा पासपोड चैकिंग वह सब आगए हो की होओ आप समने से सकते हो मैं आइण को मैं एलगे तो आगे आपको जाइन करता हूं तो दोस्तो हमारी जो हुला इसामारी पी की सब कलीर होगी है तो सीधा हम चल रहे हैं अपने शिप में तो में जैसे मैंने का था कि जो हमारा जो डैनमा का जो टर्मिनल है वो जादा मॉडन है यह तोरह सा पुरान है आपको क्या लगते हैं मुझे बताना ज़रा ओमेट सेक्शन में तो चलो चलते हैं उपर तो दोस्तों हम नौर्वे पूरा गूम के यह वसलों पूरा गूम के आगे हैं तो पूरे टाइम से आए एक्शली टाइम हुए अभी दो बच कर 24 मिनट तो इसका मलग यह कि जितना भी टाइम था हम सारा पूरा वह यूज करके तो सिधा यहां पर आगे हैं तो मैं आप से य टाइम से शिप में आजाएं अधरवाइस अगर वह शिप चूट गया तो आपके लिए काफी जादा मुश्किल आजाएगी दोस्तों इस सामने आप जो देख रहे हैं ना ओपरा हाउस जितना भी जो इरिया इसको कहते हैं उसलो फ्यॉड या ऊसलो हारवर और पूराने ट जिप थे वह यहीं प्याके लगते थे लेकिन आज के टाइम में यह काफी मॉडर्ण हो गया आप बिल्डिंग्स देखी यहां से कफी जवर्दस लिए हैं लेकिन आज हम काफी लगी थे काफी जवर्दस था पूरा संशाइन विल्कुल क्लियर स्काई आप सब देख सकते हो कितना क्लियर स्काई है इस नार्मल होता नहीं है अगर आपको यूरोपीन वैदर को देखें तो आपको बड़े रेर चांसी होते हैं कि आपको क्लियर स्काई यह संशाइन मिल जाएं काफी लगी हो तो उसी साब से आज मैं काफी जाए लगी था और मेरे साथ आप भी काफी लगी थे कि आपने बिना बादल के सब सब देख लिए कि कर दोस्तों तीन बज चुके हैं शिप हमारा निकल चुके हैं टूवर्ड्स कोपनेवन तो वो सामने रहा वो स्लों हम उसको छोड़ चुके हैं तो भी मैं टेक्स शॉप के अंदर जा रहा हूं लेकि जब मैं वापिस आऊंगा फिर आपको इमें सिक्रेट बताऊंगा लिए किसी को बताना नहीं जिसे आप में और मेरे में रहना चाहिए यह किसी को नि बताना हूं यह मैंन सेक्षिंगा यहां कुछ चीज़े मिल जाएंगा यहां कुछ चीज़े मिल जाएंगा तो कि अधियंगा यहां जाएंगे जबीयल के जबीयल के ब्लुटू स्पीकर आएंगे कि मेंटोस के फ्राया कि नौर्वे की चोकुरिट है और यह रहा इनका वाइन सेक्शन यह सारी बीर्स लगी हुए है इसारी वाइन लगी हुए है लगी है है किसारी वाइंस रड़ वाइन सटेक्शन के सब्सक्राइब काया है कर दो कि आदेखिए पर्षाप को में एक कौनिया को ताने लगाव है यह देखिए इस कोनिक के जो प्राइस है नहों यह है मतलब आलमोस्ट आलमोस्ट 20,000 डैनिश क्रोनर और इसको यूरो में देखा जाएं तो 2684 तो अब खुद अब यह देख लेना कि यह कितने किया इंडियन करण्जी में कितने के मिलती है यह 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 भी है और इसकी प्राइस देख लेना इसकी प्राइस है 18,599 डैनिश क्रोनर में हाला कि यह भी टेक्स फ्री शॉप है और अगर यह अगर आप बाहर किसी वाइन शॉप में लेने जाओ तो मुझे लगता है यह को महीं हो जाएगी है यह यह भी है इसका प्राइस देख लीजिए अगर कि में अगर तो हो नहीं कि क्या कॉन सी यह क्या नहीं है यह मुझे नहीं बता लेकिन आप मैंसर्व आपको यह प्राइस बता रहा हूं कि इतनी महंगी महंगी प्राइस चली जाती है यहां पर लिमिटेट एडिशन नहीं है इसकी प्राइस देख लीजिए आप 6199 दैनिश क्रोनर्स कॉनियक अचलो गाइस इसमें तो में इतना एक्सपोर्ट हो नहीं लेकिन हां मैं आपको आगे बिताता हूंगा आगे क्या क्या है अभी आगे चॉक्लेट सेक्शन सारी यहां पर आपको डैनिश नॉर्विजन सभी तरह के चॉक्रिट जहां से मिल जाएंगे बच्चों के लिए भी है लेडिस देबार्टमेंट बिसमा लेकिन हाँ अब यहां से देख लीजिए पर्फ्यूम्स यहां पर काफी होंगे यह भी है तो बास छोटा सा टूर मैंने आपको दिये आज प्रॉमिस्ट जैसे होगा वह वाउचर होगा आपको फ्री टूर यानिकी फ्री यहां से देन्मार्क से लेकर नौर्वे नौर्वे से फिर से देन्मार्क यह आपको देते हैं फिफ्टीन हंडर्ड के आपको शॉपिंग करने पड़ेगी वाउचर मिलेगा जो आपको एक साल के अंदर उसको यूज करना अधर्वाइस यह पूरा एक्सपायर हो जाएगा तो यह सिकर्ट था इस अपने अपने तक करी रखना किशे को बताना नहीं है तो चलो चलते है है तो दोस्तों टेक्सụी शाप से जब मैं वापिस आर्भाप तो मैंने लाइट है संविच लिया तो वो क्या था कि जो डुपहर को जो इशादा है कि इयू थो चोटा सिर डाय वेन मेने सोटी साली संविच वह खाया और बस तो मैं मुझे लगता कि आज-पर Sesा ni को पोंच कि जब कोपनेंग पहुंचते हैं तो उसमें क्या प्रोसेस होता है तो उसके बाद हम अपना वीडियो यह खतम कर देंगे तो ठीक है आज का वीडियो यहीं प्रेंड करते हैं तो कल सुभा मिलते हैं तो शुब रात जी प्रेंग करेंगे पहले इस चीज को देखकर मेरे पीछे आप देखिए कितना अच्छा और कितना सुंदर लग रहे हैं अगर ऐसे रोड़ सुभा ऐसी हो तो मज़ा जाए खासकर वह भी यूरोप में कि यूरोप में दूप निकल दी नहीं है तो चलिए दिन की शुरुबाद करते हैं आज और रेक्वास हमारा साथ आठ वजे के क्रीब शुरू हो जाएगा तो उसके बाद हम पहुंचेंगे को पहुंचेंगे तो पहुंचेंगे तो वहां पर हमारी जो प्रस्टेस होगा वो चेक इन का या चका उट का तो फिर मैं आपको वह फालू करूंगा चलिए दिन की शुरुवाद करते हैं और दिन की शुरुवाद अच्छे ब्रेक्वास से शुरू करते हैं और डैनिश ब्रेक्वास्ट कफी अच्छ होता है यह भी चलिए फ्रेश कफी और सामने जो आप देख रहे हो वह स्वीटम मैंने उनका सेम ही है जैसे कल था तो कुछ डिफरेंस नहीं है लेकिन हाँ ब्रेक्वास्ट इनका अच्छा होता है जवर्दस ब्रेक्वास्ट तो थैनका था कि अच्छा है था किस पैसलिंगी जो चीज है और जो हनी है दोनों का कंबिनेशन जबर्दस्ट होता है कफी मजा है आप जब आप आप जरूर करना अचाव में कफी अच्छा जबर्दस्ट आइनका बेटास तो चली गई गईस में ब्रेक्वास्ट इनिच कर ली कि ए जो लोग ब्रेक्वास्ट पैकेज नहीं लेते हैं तो यहां से आके भी अपना ब्रेक्वास्ट बेसे सकते हैं यह कैफिटेरी ए अब कैफेटेरिये में काफी आप्शन ह होते ही है ब्रेड बटर या सैंविच आप यहां से आके ले सकते हैं तो दे सकते हैं कि लोग काफी बैठे हुआ है जो लोग वहां पर नहीं जाते तो यहां पर आकर बढ़ सकते हैं हो जो ही बल्लाज मुशभफ टोया तो ओ सकते हैं हुआ हँआ हुआ או का नहीं जांचे । तो दोस्तों दस बजने में सिर्फ 10 मिनट बाक़ी है कि शिप हमारा एब तो मैंने जैसे मैंने पहले कहां है कि पुरे टाइम से आना टाइम से जाना इन लोगों की एपीट है तो आ देखिए सिर्दस मिनट तो उसके बाद अभी वैसे यह अनूंस भी करते हैं कि अपना पासपोर्ट और अपना वीजा साथ लेकर जाएं हो सकता है कि आगे चेकिंग हो तो डिपेंड करता है डे टुडे तो फिर भी यह चीज अपनी बूलना नहीं अगर आप नौर्वे से डैन्मक आ रहे हो तब भी और अगर मीज्च क बाद लेकर अंपनी और से नार्वे नंहुक तू फिर से घर जा रहे हो तो यह तो अपनी चीजें अपने साथ लेकर नहीं यह लकिन यह हैं अिससा इंपनी चीजें यह साथ लेकर आना और जैसा सबने देख सकते ओ票 व थाय जा रही है इसका मदल समने तो यह अंदर वाले जो कैबिनो ते वाइसी होते हैं नीचे वजबुशच सबस्काइद दो और दो भाथ भाथ देन परिश tik अधिक थे परिश के बजये हैं它 क्इसमामां स्कॉद गर्लाव होते हैं तो एक बन्दे काव सकतन कोईज्चरद्रा दो सा फिलती हैं और भाथ सkitद्राबी अग्ते। तो दोस्तों अभी हम शिप से बाहर आगे हैं जो पास्पोर्ट चेकिंग होनी थी वह हो गई है तो बस अब यहीं से अपना वीडियो खतम करते हैं लेकिन जाने से पहले मैं आपको यह ज़रूर याद दिला दू कि होफुली आपको यह मेरे जो कुछ टिप्स थे कुछ इन्फोर्मेशन थी वह इसको यूज कर सेके जब भी आप डैनमाक आएं या डैनमाक से पोस्तों जा रहे हैं तो मेरे वीडियो को जूरूर याद कीजिए और एक बात और यह मेरे चैनल का पहला वीडियो था जो इंटर हुआ हुआ है